नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। इस वाली वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंस्टाग्राम से जुड़ी एक प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। दोस्तों, काफ़ी लोगों को इंस्टाग्राम पर एक प्रॉब्लम फेस हो रही है। जैसे ही वो अपने इंस्टाग्राम को प्राइवेट करने की कोशिश करते हैं तो वो अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को प्राइवेट नहीं कर पाते हैं। तो गाइज, आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को प्राइवेट कैसे कर सकते हैं, कंप्लीट जानकारी आपके साथ शेयर करूँगा। आपको इस वीडियो में एंड तक बने रहना, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो ज़्यादा समय नहीं गवाते हुए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। आपको बताते हैं किस प्रकार आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को प्राइवेट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम अकाउंट को प्राइवेट करने के दोस्तों काफ़ी फ़ायदे हो सकते हैं, जैसे कि इंस्टाग्राम अकाउंट को प्राइवेट करने पर आपके जो फॉलोवर्स हैं उनके अलावा आपका कंटेंट कोई भी नहीं देख सकता और आपको किसने फॉलो कर रखा है, कौन आपको फॉलो करता है, यह भी किसी को नहीं पता चलेगा। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करके हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहे। इसके साथ ही गाइस इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आपको किस तरह से आप अपने अकाउंट को प्राइवेट रख सकते हैं। उसके लिए आपको एक बार अपने इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। उसके बाद बॉटम पर आपको एक प्रोफाइल पिक शो होती है, आपको इस पर क्लिक करना है। जिसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। आपको यहाँ राइट साइड में ऊपर की तरफ तीन लाइन्स शो होंगी, आपको इन पर क्लिक करना है। जिसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। आपको यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, ढेर सारे यहाँ पर आपको ऑप्शंस दिखाई देंगे। आपको नीचे की तरफ हल्का सा और स्क्रॉल करना है। Who can see your content वाले सेक्शन के अंदर ऊपर ही आपको देखने को मिलेगा अकाउंट प्राइवेसी, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आ जाने के बाद दोस्तों प्राइवेट अकाउंट के सामने जो ये वाला बटन है, अगर ये डिसेबल हो रखा है तो आपको इसको इनेबल करना है। लेकिन गाइज यहाँ पर रुक जाइए, आपको एक पॉपअप देखने को मिल जाता है, business account can't be private. अगर आपका बिजनेस अकाउंट है तो आप उसको प्राइवेट नहीं कर पाएंगे। आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं, if you want to make your account private first switch back to a personal account. अगर दोस्तों आप अपने अकाउंट को प्राइवेट रखना चाहते हैं तो आपको अपने अकाउंट को पहले पर्सनल अकाउंट में बदलना होगा। तो गाइज वो आप किस तरह से करेंगे और आपको कैसे पता चलेगा कि आपका ये बिजनेस अकाउंट है या पर्सनल अकाउंट है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ मैं ओके पर प्रेस करता हूँ तो हम बॉटम पर जो हमारे प्रोफाइल पिक है इस पर क्लिक करते हैं। जो हमारा प्रोफाइल वाला पेज है हम यहाँ पर आ जाते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका नेम है उसके नीचे आपको देखने को मिलेगा एडिट प्रोफाइल के ऊपर प्रोफेशनल डैशबोर्ड। तो यहाँ से आप पता लगा सकते हैं कि जो आपका अकाउंट है ये प्रोफेशनल हो रखा है। तो गाइस इसको हम पर्सनल में बदलेंगे और पर्सनल में कैसे बदलेंगे, आपको अगेन थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है। जिसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखे क्रिएटर टूल एंड कंट्रोल, आपको इस पर क्लिक करना है। तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। यहाँ पर आपको ढेर सारे ऑप्शन दिखेंगे, आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन ढूंढ लेना है स्विच अकाउंट टाइप, आपको इस पर क्लिक करना होगा और नीचे से आपको दो ऑप्शन आ जाएंगे, स्विच टू बिजनेस अकाउंट और स्विच टू पर्सनल अकाउंट। तो गाइज हमें पर्सनल अकाउंट पर क्लिक कर देना है और यहाँ से स्विच टू पर्सनल अकाउंट पर क्लिक करना है।
तो यहाँ से दोस्तों हमें थोड़ा सा वेट करना होगा, जिसके बाद जो हमारा अकाउंट है वो बिजनेस से पर्सनल में एक्टिवेट हो जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्विच टू पर्सनल अकाउंट। और अब दोस्तों हम अपने अकाउंट को ईजिली प्राइवेट कर सकते हैं। तो अगेन हमें अकाउंट प्राइवेसी पर क्लिक करना है और प्राइवेट अकाउंट के सामने जो बटन है हमें इसको इनेबल करेंगे तो हमें दोबारा से कोई भी पॉपअप देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं want to review your followers, you can make change to you can see your post and story. अगर आप रिव्यू करना चाहते हैं तो आप रिव्यू कर लीजिए। तो मैं रिव्यू पर क्लिक कर देता हूँ। तो गाइस जो आपके फॉलोअर्स लिस्ट है वो यहाँ पर आ जाएगी। इनमें से अगर आप किसी को रिमूव करना चाहते हैं कर सकते हैं, नहीं तो मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ और यहाँ से मैं आने के बाद आपको दिखाता हूँ कि अगर हम अपने अकाउंट को किसी अदर आईडी से देखने के लिए जाएंगे तो जो हमारा अकाउंट है वो प्राइवेट यहाँ पर हो चुका है। यहाँ से ये वाली सेटिंग कर लेंगे बाद जैसे ही आप अपने किसी दूसरे इंस्टाग्राम अकाउंट से चेक करने के लिए जाएंगे तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। देखिए मैं दिखा देता हूँ, ये हमारा दूसरा अकाउंट है, वहाँ से हम जैसे ही चेक करते हैं यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा this account is private. और कोई और बंदा जो हमें फॉलो नहीं करता है या जिसकी फ्रेंड रिक्वेस्ट हमने एक्सेप्ट नहीं कर रखी है तो दोस्तों ना तो वो हमारी फोटोज वीडियो देख पाएगा, ना ही हमारे कंटेंट को देख पाएगा। तो इस तरह से आप अपने अकाउंट को प्राइवेट कर सकते हैं। तो आज वाली इस वीडियो के अंदर मेरे को आपको जस्ट इतना ही बताना था। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends, love you all, take care.